हेलो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं आज में आपको जो यह सेटिंग लगा देता हूं मेरे पास एक सोर्स है यह सोर्स है इससे में करण इंजेक्ट करेंगे हमारी यहां पर बंचे ऐस देक सकते जो सेकिन्डरी के वाहर हो निकाल रखें और यहां हमने सिटी जो चैनल में यूज किया है देखें यह 3 CT TV में थे 3 खोल दे यह हमारे मेंटरिंग यह हमारे प्रोटेक्शन तर्वह के लिए जब डेख सकते हैं यह वाला हमारा मेजरिंग म यह हमारा प्रोटक्षण वियुजबा है तो जो हमारा 222 इनमेटर उसमें पी आपको दिखाएंगे और जो है यह हमारी रिलेश में भी करन्ट आपको दिखाएंगे पहले में इसकी सेटिंग लागा देता हूं जो हमारा सोर सेपेंट वो तूहंडड एम्पेर का है अब इसम जाएंगे हम इसके बाद इसको क Почему पर किरेंगे अके स्टाय गाने के उर्ट वाहई। मैं मारे बाम में चल जाएंगे हमारी मिधा डिए अलोल सब्सक्राइब तो दीए सब्सक्राइब अंखाय के उनल स्वऐ खिनआ की स्थेbinполож फेलिए पर क्राइब लुट्द 속 indoor करता है उसको रिचेट पर टो करेंगे यह जो कर देखिए यह उपर गया है और यहां से नीचे आ रहा है इस पर इंटर करेंगे तो यहां पर देखिए और की सेटिंग आ गई सब्सक्राइब करने लगा है इन बटन करने लगा है इन बटन करने लगा है इन बटनों का यूज करके वेलू को इनकी डिक्रीज कर सकते हैं सब्सक्राइब करने लगा है इसको मैं करूंगा इसके बाद देखिए कर्व है यह प्रोटक्शन कर्व है जो नॉर्मल इन्वर्स नॉर्मल इन्वर्स 3.0 पर सेट है आप इसको चाहो तो चैंज कर सकते हैं यह आपकी रिक्वार्मेंट है तो सब्सक्राइब करने के लिए पूछ रहा है तो यह हो जाएगा उससे पहले पासवड वांगेगा पासवड हमारा शिक्स टाइम एंटर यह तो सिक्स टाइम एंटर प्रेस करेंगे तो हमारा पासवड यहां पर एंटर हो जाएगा देख सकते हैं यहां बटन दवाएंगे अब करेंगे इसको बढ़ा देंगे तो हम यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर जाएंगे दुपारा से ओवर्ट की सेटिंग देखेंगे यह देख सकते हैं जो टाइमिंग है पाइंट सेकिंड की है और सेकिंड इस्टेज हमारी थिरी इंटू आइप यहां पर करके दिखाएंगे तो हमारे ओवर्ट की सेटिंग कंप्लीट हो कि यह दो बेग जाता है में बढ़ाएंगे एक सो एक सो शाट एंपर यहां पर ट्रिफ हो जाएगा तो निए पर बढ़ाना सुरू करते हैं है और यह हमारा मल्टी मेदल मिटर इसमें इा पर रहा है व्यदेख सकते हैं कि उसके बाद निया पर 15 कि मपर सब्सको करेंगा जाएगा शलो बढ़ाना बाइस इस देखे हिमारा उन ऐद करने तो जब कि यहाँ पे लाइट आ जाएगी कि विर्चंट आ इस देखे हिमारा टिर्प हो गया है ते होगे Щा क rozp कि देखिए इसी लिमारा ट्रिपोला का फार्ट इसटा ओवर करंट पर तेकिया और यहांपे LED भी आ गई है कि हमने इसको reset कर दिया है कम कर दिया है करंट तो यहां पर यह ऑटॉमेटिक reset हो जाता है यहां पर automatic reset हो जाता है इसके फाट को reset करने के लिए देखें यहां पर LED आ रहे हैं इस बटन को reset को दबाएंगे तो यहां पर हमारा reset हो जाएगा देखिए यह देखे reset हो गया है इस तरीके से यहां पर आप over current की testing कर सकते हैं मैं आपको earth volt की testing करके दिखा देता हूं तो यहां पर हम home button दबाएंगे देखें उसके बाद यह enter button दबाएंगे वही protection में जाएंगे यहां पर देखिए over current को हम यहां पर disable कर देते हैं एंटर करेंगे देखे बिलिंग करने लगा यह बड़े की value और यहां पर disable हो जाएगा देखिए मैं इसको disable कर देता हूं यह हम यहां पर disable हो गया है उसके बाद हम यहां पर back button दबाएंगे यह हम बटन से बेख जाता है यह value चेंज करने के लिए पूछ रहा एंटर दबाएंगे और फिर एंटर दबाएंगे तो पासवाट इस टाइम सिक्स टाइम सिक्स टाइम दबाएंगे तो यहां पर इंटर अटोमेटिक एंटर हो जाता है उसके बाद अर्फोल्ट पर जाएंगे यहां पर देखिए यह देखिए और इसके फिल्लों यहां पर इंटर किया हमारा सेट हो गया है जो अर्फोल्ट का कर्व है तो यहां पर आप इसको भी चंज कर सकते हैं यहां पर इसको भी रिक्वार्मेंट होती है तो कि अधि अधिन तबाएंगे यह ट्रिपिंग टाइमिंग है उसके टीग टाइमिंग हो गई टीग ने। फिटक है तो यह देख शक्लीन पर देखिए यहां पर एंटर करेंगे यहां पर एंटर किया पासवर्ड हो ही six time enter है एंटर किया उसके बाद देखे हमारा टेटा यहां पर से हो गया बटन तबाएंगे हम बटन यहां जाएगे हमारी मेटरिंग वाली उसके बाद यह डाउन बटन तबाएंगे तो यहां पर अर्थिंग की करणट आएगी तो यहां पर करणट बढ़ाना शुरू करते हैं यहां पर कर देते हैं चलो बढ़ाओ देखे हमारा ट्रीफ हो जाएगा चलो बढ़ाओ देखे हमारा ट्रीफ हो जाएगा यहां पर ट्रीफिंग लाइट भी आ रही है और देखे हैं यहां पर हमारा ट्रीफिंग लाइट यहां पर आ रही है इस बकार आप यहां पर अर्थ पोल्ड और वर्वर्ण की टेस्टिंग कर सकते हैं बाकी टेस्टिंग यहां पर पोसिबल्टी नहीं है तो मैं आपको द इसको रिसेट करने के लिए यह देखे यह बटन से रिसेट कर देंगे हम इसको यह बटन दबाएंगे यह देखें यहां पर यहां पर हमारी CSC Gen F500 जो रिले हैं इसकी ओवरकरंट एंड एर्थ फोल्ट पर टेस्टिंग कम्प्लीट हो गई है तो फेंड्स यादि आपको आइकन को जरूर दबाएं जिससे आने वाली सभी इलेक्टिकल टेस्टिंग ड्रोइंग एंड प्रोग्रामी से लेटिड वीडियो का नोटिपिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे तो फेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए ज प्रोग्रामी से लेटिवरेश